हेलो फ्रेंड्स, मैं हूँ CA Ruchi गोयल। आज मैं आपके साथ बहुत ही इम्पॉर्टेंट अपडेट शेयर करने वाली हूँ जो कि GST portal पे आया है। बहुत ही इम्पॉर्टेंट अपडेट आया है और साथ ही साथ बहुत सारे आपको चेंजेस ला के देगा ये अपडेट। हो सकता है आपको भी डायरेक्टली और इनडायरेक्टली इम्पैक्ट कर रहा हो, इसीलिए वीडियो के एंड तक बने रहिए और सबके साथ शेयर भी ज़रूर कीजिए। तो मैं आपको बता देती हूँ कि जब भी आप GST portal पे लॉगिन करेंगे रिटर्न्स के सेक्शन में, जैसे ही आप जाते हैं डैशबोर्ड पे तो आपको ये डैशबोर्ड दिखता है। आप ड्रैग करेंगे अपने माउस को तो आप देख सकते हैं कि यहाँ पे अब एग्रीगेट टर्नओवर भी दिखाने लग गया। जी हाँ, आपकी annual aggregate turnover for the financial 1920। जैसे कि आप ऑलरेडी जानते हैं कि आपकी बहुत सारी पेनल्टीज, लेट फीस और इनफैक्ट जो GSTR3B के रिटर्न फाइलिंग का टाइम होता है कि ड्यू डेट जो होती है वो डिपेंड करता है आपकी एनुअल एग्रीगेट टर्नओवर पे। तो इन्होंने बता दिया है जो हम बेस लेते हैं प्रीवियस ईयर की, मतलब फाइनेंशियल 1920 की एनुअल एग्रीगेट टर्नओवर अगर वो 5 करोड़ है या उससे ज़्यादा है तो ये इन्होंने बताया है। फॉर एग्जाम्पल मेरा जो टैक्स पेयर है उसकी aggregate turnover for the financial year 1920 वो है अप टू 5 करोड़ रुपी। तो इसने बता दिया है कि आपको जो रूल्स लगेंगे, आपके जो ड्यू डेट्स होंगी या आपके जो इंटरेस्ट पेनल्टी लगेगा वो अप टू 5 करोड़ रुपीज वाला लगेगा। और हो सकता है कि आपकी टर्नओवर इससे ज़्यादा हो और आपको यहाँ पे अप टू दिखा रहा हो। एट द सेम टाइम ये भी हो सकता है कि आपकी टर्नओवर कम हो और यहाँ पे आपको मोर देन 5 करोड़ दिखा रहा हो। और इस तरीके का कोई भी अगर आपके साथ केस है, कोई भी डिस्कनेक्ट है आपके और डिपार्टमेंट की कैलकुलेशन के बीच में, तो आपको एक ऑप्शन दिया गया है कि अपनी डिस्क्रिपेंसी को आप यहाँ पे ग्रीवेंस के थ्रू रेज कर सकते हैं और इसको करेक्ट करा सकते हैं। तो ये तो था GST का बहुत ही इंपॉर्टेंट अपडेट कि अब GST department आपकी टर्नओवर ऑटो कंप्यूट कर रहा है अपनी कैलकुलेशन के अकॉर्डिंग और आपको पोर्टल पे दिखा रहा है, सो that जब भी आप GST की ड्यू डेट्स की टाइमिंग को कंसिडर करें या फिर आप इंटरेस्ट लेट फी को कंसिडर करते हैं या कुछ भी कंसिडर करते हैं एग्जेम्पशंस को, या फिर जो आपकी मंथली क्वार्टरली वाली जो आपकी लिमिट्स होती हैं उनको कंसिडर करते हैं, उन सब के लिए आप इस टर्नओवर को ध्यान में रखें। इन्होंने काफ़ी रिलीज किया है हमको, एक बिग लायबिलिटी से काफ़ी बड़ा हेडेक कम हुआ है ये दिखते हुए कि आपकी टर्नओवर ज़्यादा है या कम है, उसके अकॉर्डिंग आप अपनी डेट्स को सेलेक्ट कर सकते हैं, रिटर्न फाइलिंग पीरियड सेलेक्ट कर सकते हैं। तो ये तो था एक update, important update GST portal पे कि आपके लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट अपडेट आया है पोर्टल पे और आपको एक रिलीफ दिया गया है पोर्टल पे ऑटो कंप्यूट करके दिखा के अपनी टर्नओवर को, सो that कि आप आगे फर्दर डिसीजन ले सकते हैं। नाउ ये दिखाना, ये ऑटो कंप्यूट जो कर रहा है डिपार्टमेंट, क्या कितना सही है कितना गलत है वो तो आपको धीरे-धीरे पता चलेगा, लेकिन इस ऑटो कंप्यूटेशन से किसको नुकसान होने वाला है आज हम उसको भी डिस्कस कर लेते हैं। ऑटो कंप्यूट से अगर आप GST रिटर्न फाइल करते हैं तो, तो आपको कोई दिक्कत नहीं है क्योंकि आपके पास कोई लेट फी इंटरेस्ट नहीं लग रहा है। लेकिन अगर आपने कोरोना की वजह से या फिर अपना काम नहीं होने की वजह से या स्टाफ की शॉर्टेज से या फिर लेट फी बहुत ज़्यादा बन चुकी है इसलिए एमनेस्टी स्कीम को आपने यूज़ नहीं किया और अब इंटरेस्ट और लेट फी काफ़ी बनने वाला है और आप वेट कर रहे हैं फर्दर एमनेस्टी स्कीम का और आपने इस वजह से रिटर्न्स फाइल नहीं की हैं और डिपार्टमेंट जो है आपकी टर्नओवर ऑटो कंप्यूट कर रहा है, तो हो सकता है डिपार्टमेंट आपकी टर्नओवर एक्स्ट्रा काफ़ी एक्सेस में ओवर कंप्यूट कर ले और उसकी वजह से आपको बहुत भारी नुकसान हो सकता है, क्योंकि डिपार्टमेंट जो आपका लेट फी पेनल्टी चार्ज कर सकता है वो हो सकता है कि मोर देन फाइव करोड़ की लिमिट्स के अकॉर्डिंग करे, जबकि आपके ऊपर जो एप्लीकेबल हो वो लेस देन फाइव करोड़ की हो। तो आइए देखते हैं एक बार कि डिपार्टमेंट किस मेथड को यूज कर रहा है आपकी जो टर्नओवर है उसे कंप्यूट करने के लिए। तो ये कैलकुलेशन उन्होंने दिया है कि इस कैलकुलेशन के बेसिस पे हम आपकी टर्नओवर को कंप्यूट कर रहे हैं। काफ़ी अलग-अलग सिनेरियोज हैं, जैसे कि हम देख सकते हैं सिनेरियो नंबर वन है कि अगर आप एक्टिव टैक्स पेयर हैं और कभी भी कॉम्पोजिशन में नहीं थे नाइनटीन ट्वेंटी में, तो आपकी जो टर्नओवर होगी वो कैसे कंसिडर की जाएगी, वो आपके नंबर ऑफ मंथ्स को फिक्स रखेगी ट्वेल्व और उसके बेसिस पे आपको कंसिडर करी जाएगी। नेक्स्ट सिनेरियो है कि अगर आप कैंसिल टैक्स पेयर हैं और कॉम्पोजिशन में नहीं थे तो क्या होगा। साथ में यह है कि आप एक्टिव टैक्स पेयर हैं और कॉम्पोजिशन में थे तो क्या होगा, लेकिन आपने विड्रॉ कर दिया कॉम्पोजिशन से स्कीम से तो आप नंबर ऑफ मंथ्स होंगे जिसके लिए आपको रिटर्न फाइल करनी है। नेक्स्ट है कि अगर आप कैंसिल टैक्स पेयर हैं और कॉम्पोजिशन स्कीम में भी थे बट आपने ऑप्ट आउट कर लिया है कॉम्पोजिशन स्कीम में, तो आपके लिए कितने मंथ्स की रिटर्न आपके ऊपर एप्लीकेबल है, कब से कब तक की रिटर्न आपको फाइल करनी है। नेक्स्ट है कि आप अगर C M P zero eight file करते हैं तो C M P zero eight computation of number के कितने C M P zero eight आपको फाइल करने हैं, ये कैसे कंप्यूट करा जाएगा, वो डिपेंड करेगा कि आप एक्टिव हैं या कैंसिल टैक्स पेयर हैं, जिसके बेसिस पे। कैंसिल का मतलब ये भी हो सकता है कि आपने कैंसिलेशन करवा लिया हो सेल्फ बेसिस पे, ये भी हो सकता है आपका कॉम्पोजिशन टैक्स पेयर होने की जो लिमिट होती है वो टू करोड़ होती है, अगर आपने उसको एक्सीड कर दिया तो हो सकता है कि ऑटोमेटिक कैंसिल होकर आपको रेगुलर टैक्स बेस में कन्वर्ट कर दिया हो। तो अगर इस तरह के कोई भी सिनेरियोज हैं कि आप कभी थे और अब नहीं हैं, या पहले थे और अब नहीं हो और आपने या ऑप्ट आउट कर दिया, या आप करेंटली एक्टिव हो या करेंटली एक्टिव नहीं हो, इन सब सिनेरियोज के बेसिस पे आपकी लेट फी कंप्यूट होती है। और इसीलिए जो टर्नओवर है वो कैसे कैलकुलेट की जाएगी इन सब सिनेरियोज में इन्होंने ये बता दिया है। नेक्स्ट सिनेरियो फोर है एज ऑन डेट अगर आप कैंसिल टैक्स पेयर हैं और आप कॉम्पोजिशन स्कीम में रहे थे कभी और आपने ऑप्ट आउट कर दिया है कॉम्पोजिशन स्कीम से तो क्या रहेगा। नेक्स्ट है आपका GST number wise data, GSTR three में फी में फाइल्ड होता है, वो उस पर भी आपकी लिमिट्स एप्लीकेबल होती हैं कि अगर आपकी पर्टिकुलर इतनी लिमिट है तो आपको J H S N wise summary देना है या नहीं देना है, उस पर भी आपकी लिमिट्स एप्लीकेबल होती हैं। तो ये इसमें भी आपको हेल्प करेगा, ये फाइव करोड़ जो उन्होंने डिस्प्ले किया है फ्रंट पेज पे कि आपकी टर्नओवर कितनी है, उसमें भी आपको काफ़ी हेल्प करेगा। नेक्स्ट है अगर आप C M P zero eight file करते थे और आपको तब H S N wise summary देनी है नहीं देनी है, depending on your turnover. Next और बहुत ही इंपॉर्टेंट पॉइंट हम डिस्कस करेंगे वो है फिफ्थ पॉइंट, और ये काफी टैक्स पेयर्स को हार्म करने वाला है। जी हाँ, मैंने बिल्कुल सही वर्ड यूज किया है, हार्म मतलब नुकसान। ये पॉइंट काफी टैक्स पेयर्स को नुकसान पहुँचा सकता है, स्पेशली उनको जिन्होंने अपनी रिटर्न्स कुछ पीरियड की फाइल नहीं किया है। हो सकता है कि आपने फरवरी मार्च से लेके अभी तक रिटर्न्स फाइल ही ना की हो और अब तो एमनेस्टी स्कीम एंड हो गई, एक्सटेंशन का वेट करते करते अभी तक आपने अपनी फाइल रिटर्न नहीं की है और ऑटो कंप्यूट हो गई अब आपकी टर्नओवर, उसकी वजह से आपकी टैक्स लायबिलिटी भी ऑटो कंप्यूट हो गई होगी including late fee and interest. तो एक बार पढ़ते हैं पॉइंट फाइव क्या बोलता है, उसके बाद मैं बताऊँगी कि इस पर्टिकुलर पॉइंट में क्या नुकसान होने वाला है टैक्स पेयर्स को। Extrapolation of turnover at GSTIN level for those who have not filed all the returns as per eligibility or legality. मतलब उन्होंने अपनी बारह महीने मतलब अप्रैल से लेके मार्च तक के रिटर्न्स फाइल नहीं किए अगर, तब क्या होगा उनके साथ। GST invoice GSTR 3B turnover for financial has been extrapolated by the formula. क्या फॉर्मूला यूज करेगा department अगर आपने रिटर्न्स फाइल नहीं किए हैं अपने सारी की सारी? Total turnover declared as per all GSTR file divided by number of GSTR file. मतलब सपोज आपने अभी तक की चार करोड़ की टर्नओवर डिक्लेयर की थी और आपने दस महीने की रिटर्न भरी थी, तो वो डिवाइड करेगा चार करोड़ दस महीने से, तो ये निकाल लेगा कि एवरेज में आपकी एक महीने की कितनी जीएसटीआर फाइल होती है, वो अंटू कर देगा जितने महीनों के लिए आप एलिजिबल हो जीएसटीआर रिटर्न भरने के लिए। फॉर एग्जाम्पल अगर आप एक्टिव हो और आप हमेशा से रेगुलर टैक्स पेयर रहे हो तो आपको बारह के बारह रिटर्न भरी भरनी होती है। आपने दस महीनों की चार करोड़ भरी है तो वो निकाल लेगा कि four divided by ten into twelve और आपकी कंप्यूट कर लेगा आपकी टर्नओवर कि क्या आपकी टर्नओवर कितनी है, क्या वो फाइव करोड़ से ज़्यादा है या कम है। और अगर आपकी टर्नओवर फाइव करोड़ से ज़्यादा है तो मैंने जैसे आपको बताया भी था कि जिन लोगों की टर्नओवर फाइव करोड़ से ज़्यादा थी उन लोगों को नोटिस आ रहे थे अभी, तो हो सकता है आपको नोटिस भी इशू किया गया हो इसी कैलकुलेशन के बेसिस पे। एक्स्ट्रापोलेशन ऑफ टर्नओवर का मतलब यही होता है एक्स्ट्रापोलेट करना, मतलब एक्स्ट्रा कंप्यूट करना, आपकी टर्नओवर जितनी है उससे भी ज़्यादा कंप्यूट करना। हो सकता है कि आपने जनवरी तक की रिटर्न भरी हो या फरवरी तक की रिटर्न भरी हो, लेकिन मार्च में जब लॉकडाउन लग गया उसके बाद से आपने एक दो महीने की ना भरी हो और एक दो महीने की वजह से इसने जो ऑटो कंप्यूट कर लिया वो मोर देन फाइव करोड़ कर लिया। आप जो टर्नओवर थी वो फोर करोड़ रही थी, लेकिन एक महीने की इन्होंने ऑटो कंप्यूट करके उसको फाइव करोड़ बना दिया, दो महीने की ऑटो कंप्यूट करके फाइव करोड़ बना दिया, जबकि आपकी कोई सेल ही नहीं हुई जनवरी के बाद। ये भी आपके साथ सिनेरियो हो सकता है, लेकिन आप कुछ नहीं कर सकते क्योंकि आपने रिटर्न नहीं भरी थी। अगर आपने रिटर्न भरी होती तो आपकी जो एक्चुअल रिटर्न भरी थी उसके बेसिस पे डेटा कंप्यूट होता, लेकिन क्योंकि आपने रिटर्न भरी नहीं थी तो आपका डेटा उसी बेसिस पे कंप्यूट होगा जिस तरह से department अपना फॉर्मूला यूज कर रही है। और तो ये यहाँ पे आपको नुकसान पड़ गया, भारी नुकसान पड़ गया कि आपकी जो टर्नओवर है वो ओवर कंप्यूट कर दी गई और उसके बेसिस पे आपकी इंटरेस्ट लायबिलिटी जो भी थी या फिर लेट फी था वो सब उसके बेसिस पे कंप्यूट कर दिया गया। इनफैक्ट आपकी जो ड्यू डेट थी वो भी आपकी उसी बेसिस पे कंप्यूट की गई और आपका जो फाइन है वो बढ़ता चला गया। सेम बेसिस पे C M P zero eight की भी यही होगा कि आपने कितनी सप्लाई ऑलरेडी डिक्लेयर की है डिवाइडेड बाय कितनी C M P zero eight आपने ऑलरेडी फाइल की है इंटू जितनी आप एलिजिबल हो भरने के लिए। तो इस तरीके से हो सकता है कि आपको भारी भरकम नुकसान हो। आपको क्लियर कर देती हूँ कि यहाँ जो टर्नओवर आएगी वो आपके सारे GSTN number on one PAN आएगी, includes all GSTINs of the related PAN. एक पैन पे अगर आपने तीन चार पाँच जितने भी GSTN नंबर ले रखे हैं उन सभी टर्नओवर को कंप्यूट करके इकट्ठा करके यहाँ पे टर्नओवर बताई गई है, क्योंकि जो लिमिट्स लगती हैं वो भी आपकी पैन बेसिस पे लगती हैं, ना कि टर्नओवर इंडिविजुअल बेसिस पे लगती हो GSTIN की। तो एक पैन पे जितने भी GSTN होते हैं उन सबको इकट्ठा कर लिया जाता है, कंसोलिडेट कर लिया जाता है उसकी टर्नओवर को, उसके बाद आपकी फाइव करोड़ की लिमिट को कंप्यूट किया जाता है। तो ये काफ़ी बड़ा नुकसान है उन लोगों के लिए जिन्होंने अपनी रिटर्न फाइल नहीं की थी GSTR3B साढ़े बारह महीनों की। हो सकता है उनकी रिटर्न में जो भर रखी थी उसको देखते हुए, आपके एग्जिस्टिंग रिटर्न्स को देखते हुए आपकी जो टर्नओवर है वो ओवर कैलकुलेट कर दी गई और आपको उसी ओवर कैलकुलेशन के बेसिस पे भारी इंटरेस्ट, लेट फी पे करना पड़े और आपकी जो ड्यू डेट्स हैं वो भी आपको डिफरेंट हो जाएं जो आपकी एक्चुअल होनी चाहिए। तो मैं तो यही सजेस्ट करूंगी कि टाइमली रिटर्न भरते रहिए, एमनेस्टी स्कीम का वेट मत करिए। अभी भी अगर आपकी जो टैक्स लायबिलिटी है जो भी बन रही है भर दीजिए, लेट फी भर दीजिए, क्योंकि कुछ नहीं पता है। नाइन नवंबर हो चुका है, इनफैक्ट नेक्स्ट मंथ की रिटर्न आ चुकी है, लास्ट मंथ की भी लोगों ने नहीं भरी थी ये वेट करते हुए कि एमनेस्टी स्कीम आएगी, कोई रिस्पॉन्ड नहीं है, कहीं से कोई भी हिंट नहीं है रिटर्न की ड्यू डेट एक्सटेंशन का। तो मैं आपको यही सजेस्ट करूंगी कि रिटर्न्स जल्दी से जल्दी भर दीजिए, क्योंकि ये ऐसा ना हो लेट फी और इंटरेस्ट बढ़ता ही जाए। तो आज के लिए बस इतना ही। आपने रिटर्न नहीं भरी है तो रिटर्न जल्दी भरिए, और जिन लोगों ने रिटर्न नहीं भरी है या जो मिस करते हैं अपने रिटर्न फाइलिंग को टाइमली, उनके साथ स्पेशली ये वीडियो ज़रूर शेयर कीजिए। हो सकता है वो अपनी हैबिट को वो चेंज करें और टाइमली रिटर्न भरना शुरू कर दें। इसी तरह हमारे साथ जुड़े रहिए और इंपॉर्टेंट अपडेट लेते रहिए। मेरा चैनल भी सब्सक्राइब करना बिल्कुल मत भूलिए, सो that कोई भी नया नोटिफिकेशन या नया अपडेट आएगा तो आपको इमीडिएटली मिल सके। बेल आइकन को प्रेस करना तो बिल्कुल मत भूलिएगा। Thanks for watching my video. Thank you.